करने वाले हैं अपन लोग, ठीक है। एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो आज का टॉपिक रख रहा हूँ मैं वो लिपिड का रख रहा हूँ। बाय डेफिनेशन लिपिड की सारी कहानी क्या होती है, हम कहते हैं भैया एस्टर्स होंगे, ये esters of fatty acids. This is a simple definition of the lipid. लेकिन अगला जो शब्द आता है वो आता है कि अगर फैटी एसिड के एस्टर्स हैं तो फैटी एसिड क्या है, तो यहाँ पर घूम के गए fatty acids are the acid derivatives of acid derivatives of long chain hydrocarbon, long chain hydrocarbon. मैंने कहा ये बात भी सही है। अगर हाइड्रोकार्बन का मामला है तो हाइड्रोकार्बन कितने तरह के होते हैं, दो तरह के होते हैं। या तो आप सैचुरेटेड के सेंस में बात करोगे, सैचुरेटेड या अनसैचुरेटेड। biology में ट्रिपल बॉन्ड का इस्तेमाल नहीं करना है, रूल को याद रखना है। biology में ट्रिपल बॉन्ड इस्तेमाल नहीं करना है, और अगर आप डबल बॉन्ड इस्तेमाल भी कर रहे हो, मल्टीपल डबल बॉन्ड का इस्तेमाल कर रहे हो, तो कंजुगेटेड सिस्टम का इस्तेमाल करना है, यानी कि आपने एक डबल बॉन्ड लगा दिया तो अगला डबल बॉन्ड एक छोड़ के लगाओगे। पहला नियम biology का। थोड़ी सी वापस से बात कर लें, फिर लिपिड्स क्या चीज होते हैं। आपने कहा एस्टर्स ऑफ फैटी एसिड्स, बिल्कुल सही। एस्टर्स ऑफ फैटी एसिड बोला तो एसिड क्या, फैटी एसिड क्या होते हैं, आपने कहा acid derivatives of long chain hydrocarbon. जब मामला लॉन्ग चेन का बोल रहा हूं तो लॉन्ग में मेरा डेफिनेशन होना चाहिए कि जो लॉन्ग का मतलब होना चाहिए वो सी टेन से ज्यादा होना चाहिए, सी टेन के बियॉन्ड। क्योंकि अगर मैं हाइड्रोकार्बन्स के सेंस में आपसे बात करूं तो सारी की सारी बात क्या जाती है हाइड्रोकार्बन की, कि हाइड्रोकार्बन एक से लेके चार पांच तक तो आपके गैसेस हैं, पांच से लेके अगर आप आठ तक चले जाओ तो लिक्विड है, और इवन आठ से लेके बारह, दस बारह तक भी अगर चले जाओ तो ये थोड़ा सा सेमी फ्लूइड वाला मामला हो जाता है। लेकिन सी ट्वेल्व ऑनवर्ड्स यहाँ पर कुछ कुछ सॉलिड कंडीशन आना शुरू हो जाती है। अगर आप बीस के ऊपर, पच्चीस के ऊपर, तीस के ऊपर चले जाओगे तो कोल्टार बन जाएगा, इसलिए आप दिमाग मत लगाना, वहां तक नहीं जाना है। जिंदगी आपको कहां पर बनानी है, आपकी जिंदगी बनेगी एक्चुअली यहां पर, जिसको हम बोलेंगे सेमी सॉलिड। लाइफ यहां से बनती है। तो अगर मैं आपसे यहां से बात कर रहा हूं और इस जगह से बात कर रहा हूं तो फैटी एसिड आपको यहां से शुरू करोगे। तो फैटी एसिड की जब डेफिनेशंस दोगे तो सी ट्वेल्व से देना शुरू करोगे। सी टेन भी आप चाहें तो कर सकते हैं, but we always consider C twelve.
चलिए थोड़ी सी बात वापस से पीछे आ जाते हैं। मैंने आपसे क्या कहा, मैंने आपसे कहा कि भैया यहाँ पर एस्टर्स बनाना है आपको, और अगर मैं केमिस्ट्री में एस्टर्स के सेंस में आपसे बात करूं तो दो चीजों की वजह से एस्टर बनता है, दो लोग रिएक्ट करेंगे तो एस्टर बनता है। आपने कहा क्या कहा, क्या क्या, आप बोलते हो अगर सी डबल ओ एच कभी भी ओ एच के साथ रिएक्शन करे तो आपकी ये वाली चीज बनेगी। I think this is ester. तो एस्टर बनाने के लिए अपने को दो चीजें चाहिए, एक तो एसिड चाहिए और एक अल्कोहल चाहिए। एसिड शब्द आपका आ रहा है यहां से, ये रहा एसिड, यानी कि जब कभी भी आप लिपिड बनाओगे तो इसका एसिड वाला पार्ट कौन होगा यूजुअली, वो यूजुअली होगा आपका फैटी एसिड पार्ट। आपने कहा दूसरी चीज और बोल रहे हो आप, और वो है अल्कोहल वाला पार्ट। अल्कोहल वाला तो बताया ही नहीं अभी तक। अल्कोहल वाले पे अपन अगर बात, आगे बात करेंगे कि लिपिड में अल्कोहल वाला पार्ट क्या करता है एग्जैक्टली। सो जो बेसिक चीजें हुई वो ये कि whenever we going we are going to define the lipids, they are esters of the fatty acids. और एस्टर्स ऑफ फैटी एसिड में फैटी एसिड क्या है? These are the acid derivatives of the long chain hydrocarbons. Hydrocarbon क्या है? आपने कहा दो तरह के हैं, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड। तो मैं फटाफट से आगे खड़ा हो गया, मैंने कहा भैया फैटी एसिड भी आपके दो तरह के हैं, दो तरह के fatty acid, saturated fatty acids और unsaturated fatty acids. Whenever I say like this, मैंने लाइन खींच ली, मैंने कहा ये मामला सही है। अगर मामला सही है तो जरा शांति से देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या कर, क्या कहने वाला हूं मैं। Saturated fatty acids, unsaturated fatty acids. Any question from your side? ठीक है, केका पांडा सर iGuruji में टेस्ट सीरीज, काई की टेस्ट सीरीज वो आप डिफाइन करें, वो बाद में बात करेंगे। अभी अपन थोड़ा सा काम की बात कर लें। सैचुरेटेड फैटी एसिड्स की जब भी आपको बात करनी है, आपको कुछ नंबर्स का गेम याद रखना है। आपने कहा नंबर्स का गेम कौन सा है? आपको यार अपन ट्वेल्व से शुरू करेंगे।
You always start from 12, you put 12, 14, 16, 18 and 20। इससे ज़्यादा अपने को काम, इससे ज़्यादा अपने कोई काम आने वाला भी नहीं है। इधर की तरफ जब आप बात करोगे और इनके नाम कैसे याद रखोगे कि कभी भी किसी भी फैटी एसिड को आपको डिफाइन करना पड़े तो आपका कुछ इंटरनेशनल कोड्स होते हैं हर एक चीज़ के, कुछ इस तरह के। All these are international codes कि हर फैटी एसिड को डिफाइन करने के लिए आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा कि कितने कार्बन है। These are carbon numbers. यहाँ आपको बताना पड़ेगा कि नंबर ऑफ डबल बॉन्ड्स कितना है। ये जो सिंबल है it is number of double bonds. ये जो लोकेशन है ये आपको हमेशा बताएगी कि आपके जो डबल बॉन्ड है वो कहाँ पर है, डबल बॉन्ड कहाँ पर आपने डिफाइन कर दिए। ओके, सो, uh, इंपॉर्टेंट चीज जो है, टेस्ट होता है क्या? हाँ जी, टेस्ट होते हैं, बहुत बुरी तरह से होते हैं, लोग पागल हो जाते हैं टेस्ट दे दे के। और टेस्ट हम रैपिड फायर भी लेते हैं लाइव पर, यहाँ पर भी, यूट्यूब के ऊपर भी, पर वो असल में रिटर्न टेस्ट ऐप के ऊपर होता है। चलिए हम यहाँ पर बात करें फटाफट से। इस जगह पर एक सिंबल्स लिख दो, एक लॉ, पूरा नाम नहीं लिखना है। यहाँ पर एक सिंबल लिख दो मिर, यहाँ पर लिख दो पाल, यहाँ पर लिख दो इस्टिया और यहाँ पर लिख दो अरे। चार सिंबल आपने लिखे और बाकी दिमाग नहीं लगाना। मैंने कहा यार बाकी तो क्यों दिमाग नहीं लगाना, मैंने कहा देखो पूरा पूरा नाम लिखोगे तो ऐसा आएगा, lauric, myristic, palmitic, palmitic, stearic, arachidic. आपने कहा वाओ, मामला सेचुरेटेड है तो यहाँ जितने भी नंबर लिखोगे वो आप क्या लिखोगे, इट इज 12 0 0 लिखा तो ऑब्वियसली मुझे ब्रैकेट में लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ब्रैकेट में कब लिखूंगा, आपके डबल बॉन्ड कहाँ है। जब डबल बॉन्ड है ही नहीं तो मैं कहाँ बताऊं कहाँ है भाई, जो चीज है ही नहीं उसका मैं बता नहीं सकता कहाँ पर है। यहां पर मैंने लिखा 12 0, तो यहां क्या लिखूंगा 14 0, यहां क्या लिखूंगा 16 0, यहां लिखूंगा 18 0 और यहां लिख दूंगा 20 0। याद करने के लिए आपको क्या याद रखना है, 12 14 16 18 20, एंड दिस इज लॉ मिर पाल इस्टिया अरे। सिंपल कहानी बन गई।
लॉ मिर पाल एस टी आर ए, आसान है। ओके, मैंने फटाफट से अनसेचुरेटेड के नाम देखना शुरू किए। आप, आपको मैं अभी बताऊंगा कि मैं एग्जैक्टली क्यों सिखा रहा हूँ, क्योंकि ऑब्वियसली नाम याद करना तो बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन क्वेश्चन आपका एक बहुत सिंपल सा आ जाता है कि कल को आपसे कोई ये पूछ ले कि भैया आ, आप ये बताएं कि 18 2, 18 1, 18 4 और 24 del 9, del 9 12, del 8 11 14 17 और डेल 5 8 11 14, इनमें से कौन सा फैटी एसिड मैंने गलत बनाया है? मैंने कोई सा भी एक फैटी एसिड इसमें से गलत बना रखा है। अगर आपके CSIR NET में ये सवाल आ जाए तो ABCD में से आंसर कौन सा करोगे? Do it faster. कौन सी चीज मैं गलत बना चुका हूं? Just keep on answering please. मैंने एक चीज गलत बनाई है यहां पर आपके सामने। Which of the following is wrong? मेरा फटाफट से दूसरा सवाल है क्योंकि चिड़िया उड़ का मामला है। Do it faster. Prerna Pandho, and you are easily able to, able to understand, क्योंकि ज़्यादातर लोगों ने, आप लोगों ने iGuruji videos कर रखे हैं और आपको पता है कि फैटी एसिड कैसे लिखे जाते हैं, तो 18 में 4 नहीं हो सकता, सिंपल सी बात है। लेकिन मेरा अगला सवाल यहीं पर, which of the following is the essential fatty acid? मेरा अगला सवाल, इनमें से एसेंशियल फैटी एसिड कौन सा है? Is it simple? दो ही सवाल आए, बाकी मैंने यहाँ नाम नहीं लिखा क्योंकि आपसे ऑब्वियसली नाम तो मुझे भी पता है, रट्टा मार के आए हो आप भयंकर तरीके से, और जब नाम रट्टे लगा रखे हैं आपने तो ऑब्वियसली सवाल आपसे कभी भी नाम लेके नहीं पूछेंगे, वो आपको कुछ इस तरह का फार्मूला दे के पूछेंगे कि तुम्हें आता है नहीं आता है। Is it clear? Will you be able to understand the things? The essential fatty acid is this one. This is essential fatty acid. जो, uh, फैटी एसिड मैंने गलत बनाया है वो ये वाला गलत बनाया है मैंने। दो आंसर सही है। चलिए हम वापस इसी पर आ जाते हैं। हमने कहा हमने अनसेचुरेटेड फैटी एसिड सीखना है। अनसेचुरेटेड फैटी एसिड्स में आप इन दो नामों को तो थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, आप हमेशा शुरू करो नंबर से। It is 16 1 del 9, it is 18 1 del 9, Eighteen two del nine twelve, eighteen three del nine twelve fifteen and twenty four del five eight eleven fourteen. मजे की बात है, आपने नंबर भी याद कर लिया, बहुत है, क्योंकि आपको दो जगहों पर स्टार लगा देना है फटाफट से, जो आपके बहुत काम के हैं, और उन दो जगहों पर आपने स्टार लगा दिया यहाँ पर, बड़े काम के हैं। दोबारा से मैं नाम को रिडिफाइन कर दूं, इट इज ट्वेल्व नाइन ट्वेल्व फिफ्टीन। शानदार है भैया मामला। हमने कहा ये नाम क्यों नहीं लिख रहे हो, मैंने कहा कुछ नहीं करना है, यहां पर आपने लिया सिक्सटीन का भाई बनाया और इस जगह लिख दिया पामिटेलिक एसिड, पामिटेलिक एसिड। ध्यान दीजिएगा ईक लगा रहा हूं मैं। इसको आपने लिखा ओलिक एसिड, इसको आपने लिखा लाइनोलिक एसिड, इसको आपने लिखा लाइनोलेनिक एसिड, और इसको आपने लिखा एरेचिडोनिक एसिड। मैं इस स्पेलिंग को ऊपर लिख देता हूं, एरेचिडोनिक। ये है एरेचिडिक और ये हो गया एरेचिडोनिक। नाम बड़े आसान है। आपने कहा हाँ यार याद हो गया, लेकिन आपको नाम क्या याद करना है, आपको नाम याद रखना है नंबर्स का, कितने कार्बन है, कितने डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड की पोजीशन क्या है। तो एक ट्रेंड को आप देखो कि यहाँ पर जो डबल बॉन्ड का ऑर्डर है वो नाइन नाइन, फिर वापस नाइन ट्वेल्व, फिर नाइन ट्वेल्व फिफ्टीन, और फिर आपका आ रहा है फाइव एट इलेवन फोर्टीन। ऑब्जर्व करो, कंजुगेटेड सिस्टम है। दूसरी और खास बात, जितने भी अनसेचुरेटेड लोग होंगे, पहली चीज तो आपने लिखा है कि भैया कंजुगेटेड सिस्टम होगा। अगर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का आपको थोड़ा बहुत आइडिया है तो आपको ये चीज समझ में आ गई होगी कि मैं जब भी डबल बॉन्ड बनाऊंगा एक छोड़ के बनाऊंगा, कुछ इस तरीके का। दूसरी खास बात जो आपको याद रखनी है यहाँ पर, वो ये याद रखनी है कि आपके डबल बॉन्ड जब तक आपसे कहा ना जाए तब तक आपको सिस डबल बॉन्ड बनाना है। सिस क्या मामला है सिस का, थोड़ा सा मैं आपको इलेवेंथ क्लास में लेके जाऊंगा। मैं इलेवेंथ क्लास में इसका क्या मतलब होता था, तो आपने कहा one two three four five six seven, it is हेप्टेनोइक एसिड, यानी कि सेवन कार्बन वाला एसिड, ऐसे ही बोलते हैं। अगर मैं यहां पर ये डबल बॉन्ड लगा दूं तो वापस से नंबर लिख देते हैं अपन one two three four five six seven, ये ऑक्टानोइक एसिड हुआ, sorry octanoic not heptanoic, octanoic acid. अगर मैं ये कंडीशन ले रहा हूं तो इसको बोलते हैं ट्रांस। वापस से मैं बनाऊं one two three four five, it is one two three four five six seven eight, ये वाली कंडीशन होती है सिस। तो सिस और ट्रांस प्लीज डिफाइन रखना। नेचुरल कंडीशन में इसको हमेशा सिस होना है। जब हमें डाइजेस्ट वगैरह करना है या हमें कोई अटैक वगैरह करवाना है, कोई बीटा ऑक्सीडेशन या ओमेगा ऑक्सीडेशन, अल्फा ऑक्सीडेशन, कोई भी बड़ी बात करनी है तो हमेशा उसको ट्रांस में कन्वर्ट करके काम करवाएंगे। वो एक डिटेल की बात है, वो हम लोग मेटाबॉलिज्म में डिस्कस करेंगे। बहुत सिंपल सी बात है। हम अपने काम की चीज पर वापस आ जाते हैं। शुरुआत कहाँ से की है अपन ने? लिपिड से। लिपिड का मामला क्या है? Esters of the fatty acid. Esters of the fatty acid में फैटी एसिड क्या है? आपने कहा एसिड डेरिवेटिव ऑफ हाइड्रोकार्बन है। हाइड्रोकार्बन क्या है भाई? दो तरह के होते हैं, सैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड। सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन चूंकि दो तरह के हैं तो आपके फैटी एसिड भी क्या हो गए? दो तरह के हो गए। सैचुरेटेड फैटी एसिड में लॉमिरपाल एसटीआर है, अनसैचुरेटेड में आपके sixteen one, eighteen one, eighteen two, eighteen three, twenty four. उसमें से इन दो के ऊपर मैंने गोला लगाया है। गोला क्यों लगाया है? क्योंकि इसको बोलते हैं एसेंशियल फैटी एसिड्स। यानी कि फटाफट से मैंने कहानी को लिखा कि भैया एटीन टू और एटीन थ्री डेल क्या लिखेंगे? नाइन ट्वेल्व डेल। डेल मतलब पोजीशन ऑफ डबल बॉन्ड। ये लोग कौन है? आपने कहा एसेंशियल फैटी एसिड। आपने कहा बात तो सही है, एसेंशियल फैटी एसिड। किसी भी चीज के आगे शब्द मैंने इस्तेमाल कर लिया एसेंशियल, उसका मतलब क्या होता है कि आपको बॉडी में से बाहर से लेना पड़ेगा, आपकी बॉडी उसको नहीं बना सकती। आपने कहा यार बात तो सही है, बॉडी के बाहर से लेना पड़ेगा। तो फटाफट से पहले डेफिनेशन लिख दी, should be taken from outside of the body, should be taken in food, यानी कि भोजन का हिस्सा होना चाहिए। और जब भी फूड बोलोगे, बेसिकली फूड का मतलब क्या होता है? हर वो चीज जो बाहर से ली जाए।
आसान सा, आसान सी बात। मैंने कहा चलो ठीक है कोई बात नहीं। आपने कहा ऐसा क्यों? क्योंकि आपके पास सवाल होना चाहिए, क्यों, यही क्यों। सवाल का बहुत अच्छा सा आंसर आप हमेशा याद रखना कि आपका जो ह्यूमन सिस्टम है, human system can not introduce double bond beyond C nine. आपके दिमाग में तो घंटी बज गई, ये क्या बात कर रहे हो, सी नाइन के बियॉन्ड डबल बॉन्ड इंट्रोड्यूस नहीं कर सकता, तो आप तो एक चीज भूल ही गए, और वो चीज थी twenty four del five eight eleven, five eight eleven fourteen. आप इसको क्यों भूल गए? ये भी तो फिर एसेंशियल फैटी एसिड होना चाहिए। आप तो सिर्फ इसी को बोल रहे हो कि भाई यहाँ ट्वेल्व नंबर है, यहाँ ट्वेल्व फिफ्टीन है, यहाँ तो बड़ी लंबी फहरिस्त है, इलेवन है और इसके बाद आपका फोर्टीन है, ये दो लोग यहाँ पर बैठे हैं। दोबारा से मैं लिख दूं फाइव एट इलेवन फोर्टीन, तो इन दो की वजह से इसको भी टेक्निकली क्या होना चाहिए, एसेंशियल होना चाहिए। आंसर बड़ा शानदार है इसका। अगर आप ये दोनों फैटी एसिड को भोजन में ले रहे हो, if you are taking these two fatty acid, lino, linoleic acid and linolenic acid, these, uh, fatty acids can generate this thing within your body by varieties of reactions. So this fatty acid can be generated from eighteen two and eighteen three. यहां पर एक और बहुत अच्छा सा क्वेश्चन इसी जगह पर, मुझे ये ट्वेंटी, uh, रेशो फोर में इतना इंटरेस्ट क्यों है? बहुत प्यारी सी बात कि जो आपका ट्वेंटी फोर मैंने शब्द लिखा है, that is your five eight eleven fourteen, ये मेरे बड़े काम की चीज है। ये बड़े काम की चीज क्यों है? क्योंकि this will be a precursor of eicosanoids. आगे एक बहुत प्यारा चैप्टर आने वाला है आपके आइकोसेनॉइड्स पे, मैंने डिटेल में पढ़ा हुआ है iGuruji में भी कि आइकोसेनॉइड्स आपकी जिंदगी के बहुत सारे छोटे-मोटे काम कर देते हैं, और वो छोटे-मोटे काम इतने ज़्यादा एसेंशियल हो जाते हैं कि जैसे लेबर पेन होना, जैसे प्लेटलेट्स का एग्रीगेशन करना, या आपको दर्द का एहसास होना, ये सारे के सारे काम इसी के जो बच्चे हैं, चार बच्चे हैं इसके बड़े प्यारे प्यारे से, उन चार बच्चों का नाम याद रखना, थ्रोम्बोक्सेन, थ्रोम्बोक्सेन, उस बच्चे का नाम याद रखना ल्यूकोट्राइन्स, ल्यूकोट्राइन्स, प्रोस्टाग्लैंडिन्स, प्रोस्टाग्लैंडिन्स और प्रोस्टासाइक्लिन्स।
एक पूरा का पूरा चैप्टर हम इसके बारे में पढ़ेंगे। अभी तो हमें सिर्फ नाम याद रखना है कि ये जो लोग हैं इन सभी लोगों के लिए एकमात्र शब्द इस्तेमाल होता है और वो शब्द है specialised fatty acids. Specialised fatty acids. क्या खास बात है इन आइकोसानोइड्स की? These are single ring structure, these are having single ring plus long chain. तो आपको ट्वेंटी रेशो फोर वाला जो नंबर है, that is your arachidonic acid, उसमें इंटरेस्ट इन चार की वजह से होना पड़ेगा, क्योंकि ये चार बड़े इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आगे की तरफ। हम बहुत कुछ ऐसा है जो जबरदस्त सा पढ़ने वाले हैं इन सभी के बारे में। Any question from your side जो आप मुझसे पूछना चाहें, feel free. Uh, I would like to just, uh, recall you, daily I am just live at 4 o'clock, 4 p.m. evening. आपको जो भी कोई डाउट होता है, आपको हमारा जो, uh, टेलीग्राम चैनल है जिसके बारे में मैंने कल भी आपको बताया था, आप उस टेलीग्राम चैनल को फटाफट से ज्वाइन करें, that is iGuruji HMT ten. Is the complete address of the Telegram channel. आप अपना सर्च करें, फटाफट से ज्वाइन कर लें। अ, थोड़ा बहुत आपको काफ़ी कुछ, उम, एटलीस्ट जो मैं 4 बजने में 5 मिनट पे लिंक डालता हूँ यूट्यूब क्लास का, वो आपको मिल जाया करेगा। अनअकैडमी पे मैं आपका एक स्पेशल कोर्स ले रहा हूँ, that is IIT JAM. तो जो बच्चे IIT JAM से जुड़े हुए हैं उनको IIT JAM रिलेटेड जितनी भी यूट्यूब और स्पेशल क्लासेस होती है वो मिल जाएंगी, प्लस कोर्सेज मैं वहाँ पर ले रहा हूँ। आइकोसानोइड्स जानने के जाम के लिए इंपॉर्टेंट है क्या? आ, केका पांडा जी, आपको जानकर आश्चर्य होगा कि अभी भी जो मैंने क्वेश्चन बताया था ये IIT JAM का क्वेश्चन था। IIT JAM मेरे ख्याल से 2015 का होना चाहिए, 15 या 16 का, एक बार देख लेना। IIT JAM का क्वेश्चन था। और जो लोग CSIR दे रहे हैं इन सब की एप्लीकेशंस के ऊपर हर दूसरी बार सवाल आता है। जैसे एक फेमस सवाल, ब्रूफिन एक ड्रग होती है जो आप दर्द के लिए लेते हो। एक ड्रग का आपने नाम सुना होगा, ब्रूफिन। वैसे इसका पूरा नाम आइब्रूफिन है और ब्रूफिन बोला जाता है। ये ड्रग वर्क कहाँ करती है, फेमस सा सवाल, ठीक है। आ, एस्पिरिन आपने नाम सुना होगा, एस्पिरिन, ये ड्रग वर्क कहाँ करती है? सारा का सारा मामला ये आइकोसानोइड्स का ही है, सब इन्हीं के पाथवे के अंदर आएगा, इन्हीं पाथवेज को हम एक्चुअली डिटेल में पढ़ते हैं, ठीक है। Any question from your side, whatever you can ask, जो आप मुझसे पूछना चाहें। आज मैंने जस्ट एक इंट्रोडक्शन दिया है लिपिड के बारे में, कल मैं इसको आप चाहेंगे तो मैं आइकोसानोइड्स के ऊपर डिटेल में क्लास लेने वाला हूँ, क्योंकि मैंने आपसे कहा था कि मैं सिर्फ आधे घंटे के लिए आपके सामने रहूंगा। I am just in front of you for half an hour, so feel free.
जो टेलीग्राम चैनल है उसका उपयोग कंस्ट्रक्टिवली कीजिएगा। अपना जो डाउट वगैरह अगर आपको लगता है कि यस आई कैन सॉल्व, तो just leave your doubts there, जिससे कि मैं आपको ये लाइव सेशंस के अंदर आप लोगों के साथ डिस्कशन कर सकूं। ठीक है, anything else you want to ask जो आप मुझसे पूछना चाहें?